हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with Ronit. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। साथियों एक नए अपडेट के साथ आ रहे हैं और एक नए वीडियो के साथ आ रहे हैं जो कि UP PCSJ main examination से रिलेटेड होगा। साथियों इसमें हम बात करेंगे निर्णय लेखन मीन्स की @judgement writing के बारे में बात करेंगे कि कैसे आप अपने @judgement writing को लिख सकते हैं। जब आप मेन एग्जामिनेशन का पेपर देने जाते हैं साथियों तो वहाँ पे एक आपके पास पेपर आता है @judgement writing का, जिसमें दोनों @judgement लिखना होता है। @civil judgement भी लिखना होता है आपको और @criminal judgement भी लिखना होता है। इन दोनों @judgement को लिखना होता है। तो साथियों आज हम आप लोगों के लिए @criminal judgement को लिख करके लाए हैं और उसी @judgement के बारे में डिटेल में एनालिसिस करेंगे कि कौन-कौन से पॉइंट आपको @judgement writing में बेसिकली लिखने होते हैं। तो साथियों बिना देर किए हम इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। और आज जो इसमें मैंने टॉपिक लिया है वो साथियों मैंने लिया है दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 पर निर्णय लेखन। साथियों ये मेंटेनेंस से रिलेटेड है और ये मेंटेनेंस से रिलेटेड हमारा टॉपिक इतना रेलिवेंट होता है, इतना रेलिवेंट होता है कि बार-बार यहाँ से एग्जामिनेशन में आपको क्वेश्चन फ्रेम करके दिया भी जाता है और आपको यहाँ पे @judgement लिखने के लिए डेफिनेटली मिलता ही मिलता है, क्योंकि ये फैमिली मैटर से डिस्प्यूट करता है और साथ-साथ हमारे @criminal judgement से भी ये डील करता है, तो दोनों के साथ ये डील करता है सेक्शन नंबर 125 और ये साथ-साथ सेकुलर प्रोविज़न भी है, इसीलिए ये ऐसा टॉपिक है, यहाँ से आपको डेफिनेटली मिलता है। और साथियों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये जो मैंने क्वेश्चन लिया है @judgement writing का, ये 2003 का pcsj का प्रीवियस ईयर पेपर है और इसी पेपर के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। तो साथियों ये टॉपिक साथियों इतना रेलिवेंट होता है, यहाँ से बार-बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप देखिए खुद ही एनालिसिस करिए, क्वेश्चन क्या कर रहा है, कर रहा है दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 पर निर्णय लेखन करिए, मीन्स कि इसी के बारे में हमको एक @judgement लिखना है। किस पे? तो साथियों धारा 125 जो कि सीआरपीसी का धारा 125 है, इसी पे लिखना है। प्रश्न क्या बन रहा है ये तो हमको सिर्फ और सिर्फ दे दिया है कि दंड प्रक्रिया संहिता 125 पे ही हमको एक @judgement writing करना है। अब क्वेश्चन यहाँ पे क्या बन रहा है, कौन सा क्वेश्चन बन रहा है, इस क्वेश्चन को आप यहाँ पे एनालिसिस करिए और इसी के अकॉर्डिंग आपको अपने निर्णय लेखन को, अपने @judgement writing को लिखना है। आपका मीडियम मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस जो भी हो, चाहे वो हिंदी हो चाहे वो इंग्लिश हो, आप एक बार देखेंगे आपको ये समझ में आ जाएगा। देखिए कह रहा है एक खाते पीते वयस्क व्यक्ति और ने अपने पड़ोसी की एक साधारण परिवार की लड़की ब से, यहाँ पे नाम देखते रहिए, अ व्यक्ति है, ब एक लड़की से जिसकी माँ का देहांत हो गया। किसकी माँ का देहांत हो गया है? तो साथियों लड़की की माँ का देहांत हो गया और उसका पिता अक्सर पूरे दिन खेत पर रहता है। यहाँ पे कह रहा है कि एक खाते पीते घर का एक नौजवान लड़का है और नामक, वो एक साधारण लड़की, एक साधारण परिवार की लड़की ब नामक लड़की से जिसकी की माँ का क्या हो गया है साथियों, देहांत हो गया। उसका पिता जो लड़की का फादर है अक्सर वो खेत पर ही रहता है, खेत में ही काम करता रहता है। और उस व्यक्ति ने लड़की से दोस्ती बढ़ा ली, जो ये खाता पीता घर का जो वयस्क लड़का है, ये लड़की से दोस्ती बढ़ा ली। और आगे देखिए, उस व्यक्ति ने लड़की को एक अधर्मज पुत्र पैदा हो गया। जब दोस्ती बढ़ गई तो यहाँ पे कंज्यूमेशन हुआ और कंज्यूमेशन के बाद क्या हुआ, यहाँ पे एक उससे एक अधर्मज पुत्र की उत्पत्ति होती है। किसके? लड़की का एक अधर्मज पुत्र की उत्पत्ति होती है। क्वेश्चन को आप देखिए, पुत्र पैदा हो गया, लड़की के पिता ने बच्चा उत्पन्न होने से पूर्व अ से अपनी पुत्री ब के साथ विवाह का प्रस्ताव रखा था। भाई पिताजी को भी पता चल गया कि हाँ हमारी लड़की अब क्या है, प्रेग्नेंट हो गई है बिना विवाह किए ही। तो पिता ने सोचा कि अब भाई लड़की जब इस कंडीशन में पहुंची गई है तो मैं लड़के से पूछ लेता हूं कि क्या लड़का अब हमारी बिटिया से शादी करेगा कि नहीं करेगा। तो अ के अ से अपनी पुत्र ब के साथ विवाह का प्रस्ताव रखा था, जिसे अ मना कर देता है। अ के द्वारा उसकी लड़की को प्रेग्नेंट किया जाता है और एक अधर्मज पुत्र की प्राप्ति हो जाती है। किसको? ब को प्राप्ति हो जाती है। तो पिता एक प्रस्ताव रखता है उस लड़के के पास, अ नामक लड़के के पास, कि क्या तुम मेरी पुत्री से विवाह करोगे? तो उसने मना कर दिया और दोनों के भरण पोषण देने के लिए मना कर दिया। मीन्स ना लड़की को भरण पोषण देगा, ना वो जो बच्चा पैदा हुआ है, जो अधर्मज बच्चा है, उसको भी ये क्या नहीं देगा, ये किसी भी प्रकार का मेंटेनेंस देने के लिए मना कर देता है। तो देखिए इन तथ्यों को आगे आप ध्यान में रखिए और ध्यान में रखते हुए क्या करिए, कह रहा है इन तथ्यों के आधार पर उपर्युक्त प्रकरण का निर्णय लिखिए। अब किस प्रकार से आपको @judgement लिखना है, ये अब सारी बातें अब आपको लिखना। और आप यहाँ पे एनालिसिस भी कर सकते हैं कि ये यूपी जे 2003 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही है जो यहाँ पे मैं लेकर के आया हूँ। अगर आपके पास प्रीवियस ईयर पेपर होगा तो आप जरूर इसको एनालिसिस करिएगा, वहाँ पे आपको ये इस टाइप का क्वेश्चन डेफिनेटली मिलेगा। अब देखिए आपको अपने @judgement को लिखना कैसे है, कहाँ पे आपका ये @judgement फाइल होगा, कैसे होगा, किस किस के बीच में होगा, ये सारी बातें आपको एज यूजुअल लिखना है। देखिए आपको मैं यहाँ पे लिखने के कौशल के बारे में बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ कि आपको किस तरह से लिखना है, कौन-कौन सी बातें लिखना है। देखिए उत्तर के बारे में बता रहे हैं, श्रीमान न्यायालय न्यायिक मजिस्ट्रेट इलाहाबाद में ये केस चल रहा है। मान के चलते हैं कि ये केस जो चल रहा है वो इलाहाबाद हाई डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चल रहा है। यहाँ पे पीठासीन अधिकारी एक्स वाई जेड जो भी साहब का नाम होगा, पीठासीन अधिकारी का मीन्स कि जो भी presiding at the time officer होंगे उनका नाम यहाँ पे रहेगा। साथ ही साथ यहाँ पे क्या रहेगा, ब पुत्री सौ उम्र 22 वर्ष लिखा है, बनाम वर्सेस जिसको हम लोग कहते हैं वर्सेस और पुत्र द उम्र 25 साल, तो दोनों का उम्र भी यहाँ पे लिखा जाएगा और साथ साथ वर्ष भी लिखा जाएगा कि कितने ईयर के हैं, क्या ये नाबालिग है कि बालिग है, इससे ये पता चल गया। अब आवेदनकर्ता के बारे में पूरा यहाँ पे डिटेल लिखा जाएगा, उसके निवास के बारे में यहाँ पे पूरा डिटेल लिखा जाएगा। तो यही फॉर्मेट है और इसी फॉर्मेट पे आपको क्या करना है, अपने @judgement writing को डिटेल में आप सजा करके जमा करके जैसा हो वैसा लिखेंगे।
अब देखिए साथियों करा आवेदन धारा 125 दंड प्रक्रिया संहिता की उपस्थिति में कैसे होगा। यहाँ पे दोनों पक्षों के एडवोकेट रहेंगे, वाई विद्वान अधिवक्ता आवेदनकर्ता के द्वारा और जेड विद्वान अधिवक्ता विपक्षी के द्वारा। दोनों तरफ से एक एक काउंसिल ऑफ पिटिशनर यहाँ पे क्या रहेंगे, रहेंगे, जिसको हम लोग एडवोकेट कहते हैं, वकील साहब लोग भी यहाँ पे रहेंगे। अब निर्णय क्या आता है, निर्णय किस प्रकार की बात कह रहा है, निर्णय कह रहा है कि यह निर्णय आवेदन 100 की ओर से दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 125 के अंतर्गत दिए गए आवेदन से निस्तारित करते हुए पारित किया गया है। किसके द्वारा दिया गया है साथियों, तो 100 के द्वारा, 100 की ओर से दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 125 के तहत, मीन्स की मेंटेनेंस प्रोवाइड करने के अंतर्गत ये आवेदन क्या किया गया, दिया गया और इसको निस्तारित करते हुए पारित किया गया। संक्षेप में प्रकरण के तथ्य इस प्रकार हैं। अब पहले तो आपने बता दिया किस धारा के अंतर्गत दिया है, किसके द्वारा ये दिया गया, ये सारी बातों को आपने यहाँ पे बता दिया। एज सिंपल एज लैंग्वेज में आपको ऐसे ही बताना है। अब देखिए कह रहा है इस तथ्य के प्रकरण में इस प्रकार है, क्या क्या तथ्य के प्रकरण है, तो साथियों यहाँ पे तथ्य के आप प्रकरण भी आप देख सकते हैं क्या क्या है। देखिए साथियों प्रकरण में कह रहा है एक खाते पीते वयस्क, एक खाते पीते वयस्क अ ने अपने पड़ोसी की एक लड़की ब से दोस्ती कर ली। उस व्यक्ति से लड़के को एक अधर्मज पुत्र पैदा हो गया। क्या हो गया साथियों, तो यहाँ पे एक अधर्मज पुत्र पैदा हो गया। लड़की के पिता ने बच्चा उत्पन्न होने से पूर्व अ से अपनी पुत्री ब का, ब का क्या करने के लिए बात किया था, तो उसके साथ विवाह का प्रस्ताव रखा था। ये सात सारी चीज़ें आप लोगों ने क्वेश्चन में ही आपने रीड कर लिया था कि उसके साथ उसका संबंध हो गया था, क्योंकि पिता घर पे रहता नहीं था, पिता दिन भर वो खेत पर काम करता था और व्यक्ति का उस महिला के साथ, उस लड़की के साथ क्या हो गया था, नाजायज़ संबंध हो गया था और वो बच्चा पैदा होने वाला था। उसी के संबंध में ये सारी बातें हम यहाँ पे कर रहे हैं, जिसे अ ने मना कर दिया। उसके पिता ने पूछा कि क्या तुम मेरी बेटी से शादी करोगे, जिसे अ ने क्या कर दिया, सिरे से खारिज कर दिया और मना कर दिया कि मैं आपकी पुत्री से शादी नहीं करूंगा, और बच्चे का भरण पोषण करने से भी मना कर दिया। और ये भी कहा कि जो बच्चा उसके गर्भ में पल रहा है, जो बच्चा पैदा होने वाला है, ना मैं उससे शादी करूंगा उस लड़की से, और वो ना बच्चे का मैं भरण पोषण किसी भी दशा में करूंगा। इसलिए ब ने अपने तथा अपने अधर्मज पुत्र के भरण पोषण के लिए वाद दाखिल किया। किसके लिए दाखिल किया, तो इसके लिए ब के द्वारा अपनी पुत्री के लिए भरण पोषण के लिए वाद दाखिल किया गया। अपने समर्थन में, अब देखिए कह रहा है, अपने समर्थन में अ ने अभियुक्त कथन अभिकथन किया कि ब के पिता ने अपनी पुत्री के साथ विवाह का कोई प्रस्ताव नहीं किया और न ही ब को उत्पन्न संतान उसकी संतान है। साफ साफ यहाँ पे ये कह रहा है, अ ने कहा कि ना ये मेरी संतान है, ना उन्होंने विवाह का हमारे सामने कोई भी प्रस्ताव रखा है, इसलिए अ किसी प्रकार का भरण पोषण करने के लिए उत्तरदायी नहीं है। ये कह रहा है जो अ नामक व्यक्ति है, जो खाते पीते परिवार का था, वो कह रहा है ना मैंने तो उनकी पुत्री के साथ कभी विवाह किया है और ना विवाह करने का कभी प्रस्ताव ही किया है, तो ये बात उत्पन्न ही नहीं होता है कि मैं उनके बेटी को क्या करूँगा, मेंटेन करूँगा, चाहे उनके जो होने वाले नाती हैं उन नाती को मैं मेंटेन करूँगा। अब वाद के बिंदु को देखिए, सारी बातें आपको एज यूजुअली लिखना है साथियों। अब वाद बिंदु देखिए, क्या क्या वाद बिंदु होता है। उपरोक्त तथ्यों के आधार पर वाद का समुचित निस्तारण करने के लिए निम्नलिखित वाद बिंदु विचारित किए जाते हैं। अब कौन-कौन से इसमें पॉइंट आ रहे हैं, कौन-कौन से फैक्ट आ रहे हैं, कौन-कौन से सर्कमस्टांसेस आ रहे हैं, आप उन सभी फैक्ट और सर्कमस्टांसेस को आप यहाँ पे ऑब्जर्व करिए। फर्स्ट जो, अ, फैक्ट आ रहा है, क्या अ ब को भरण पोषण प्रदान करने के लिए उत्तरदायी है? क्वेश्चन पूछ रहा है कि क्या अ जो है ब को भरण पोषण प्रदान करने के लिए उत्तरदायी है। इस प्रकार का क्वेश्चन कोर्ट ऑफ लॉ में उत्पन्न हो रहा है। सेकंड कह रहा है, सेकंड में क्या कह रहा है साथियों, आप ऑब्जर्व करिए। सेकंड बिंदु में कह रहा है साथियों, जब हम सेकंड बिंदु को ऑब्जर्व करते हैं तो यहाँ पे कह रहा है कि क्या अ और ब के बीच संबंधों के कारण अ का भरण पोषण कोई उत्तरदायी नहीं है। इस प्रकार के बीच अगर कोई भरण पोषण है तो क्या उसके लिए उत्तरदायी नहीं है। और तीसरा कह रहा है कोई अन्य अनुतोष, कोई अन्य रिलीफ चाहते हो तो वो भी बात आप यहाँ पे बताएं। तो यहाँ पे तीन आप लोगों ने बातों को देख लिया, तीन फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस को देख लिया। इसी बिंदु पे हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे आगे साथियों। वाद बिंदु प्रथम संख्या फर्स्ट वाले पे कह रहा है, इस संदर्भ में आवेदन करने वाले ब ने अपने समर्थन में कहा कि उसके पड़ोसी, उसके जो पड़ोसी हैं और उसके साथ इस वायदे के साथ संबंध बढ़ाया कि वह ब से शादी करेगा। यहाँ पे कहा जा रहा है वो इस संबंध, इस वादे के साथ संबंध बढ़ाया था कि वो क्या करेगा, उससे शादी करेगा। आवेदिका ने इसके समर्थन में अ द्वारा ब को लिखे गए पत्र प्रदर्शित एक को भी प्रस्तुत किया। एज एविडेंस के रूप में यहाँ पे अगर कोई भी पत्र अ के द्वारा प्रेषित किया गया था, लिखा गया था, तो उस पत्र को भी क्या किया गया था, यहाँ पे पब्लिश किया गया था कोर्ट ऑफ लॉ में एज एविडेंस के रूप में यहाँ पे प्रस्तुत भी किया गया था, जिससे कि यह विश्वास हो जाए कि अ के द्वारा इस प्रकार का कार्य किया गया था। पहले उसने अ ने भरोसा दिया था कि मैं तुमसे क्या करूंगा, विवाह करूंगा। इस संदर्भ में ब एक साक्षी अभियोजन साक्षी नंबर एक को भी न्यायालय में प्रस्तुत किया। अभियोजन साक्षी का कहना है कि उसने अ और ब के बीच संबंधों को काफ़ी समय से जानते हैं। वो क्या कर रहे हैं, जिसको एक विटनेस पेश किया गया, विटनेस नंबर वन, वो कह रहा है कि इन दोनों के संबंध को मैं काफ़ी दिनों से जान रहा हूं और दोनों काफ़ी समय से एक दूसरे के करीब रहते हैं। और अ तथा ब के आगे देखिए कह रहा है अ तथा बीच के, के बीच के संबंध पति पत्नी जैसे थे। और यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि इन दोनों के बीच का जो संबंध था वो just like a married woman, एक कपल के जैसा था। यह सारे, यह सारे मोहल्ले के लोग भी जानते हैं और सिर्फ हम ही ये बात नहीं जानते हैं, ये पूरा मोहल्ला जो है जिस एरिया में रहते हैं उस एरिया के सभी लोग ये जानते हैं कि ये दोनों लोग कैसे रहते हैं, जैसे एक पति और पत्नी रहते हैं उसी तरह से ये दोनों रहते हैं। साक्षी ने अपने साक्ष्य में यह भी कहा कि ब से उत्पन्न हुई संतान को भी अ की संतान जानता है। जो उसका संतान उत्पन्न हुआ है सबको यही जानता है कि ये इसी का संतान है, अ का ही संतान है। साक्षी का परिपरीक्षण शून्य ना।
जो साक्षी आया था यहाँ पे प्रति परीक्षा अपना देने के लिए, उसका जो प्रति परीक्षा रहा वो कैसा रहा साथियों, यहाँ पे वो शून्य रहा। आगे देखिए क्या कह रहा है, आगे देखिए साथियों, आगे कह रहा है कि इस संदर्भ में दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 125 में विहित प्रावधानों के अनुसार सक्षम व्यक्ति अपनी धर्मज तथा अधर्मज दोनों प्रकार की संतानों को भरण पोषण करने के लिए बाध्य है। ये बात कौन बता रहा है? तो साथियों ये बात हमारा सीआरपीसी बता रहा है। कह रहा है कि अगर जो भी सक्षम व्यक्ति है वो उसका धर्मज पुत्र हो चाहे अधर्मज पुत्र हो, वो दोनों संतानों को क्या कर सकता है, वो भरण पोषण यहाँ पर देने के लिए लाइबल है। ये बात कौन कह रहा है? ये बात हमारा सीआरपीसी का सेक्शन नंबर 125 बता रहा है। इस प्रकार आवेदन के निस्तारण के बाद किंतु बिंदु संख्या एक को ब के पक्ष में निस्तारित किया जाता है। किसके पक्ष में निस्तारित किया जा रहा है साथियों? तो यहाँ पे अ के पक्ष में ना बल्कि ब के पक्ष में निस्तारित किया जाता है। अब आगे देखिए सेकंड पॉइंट में क्या कहा जा रहा है। सेकंड पॉइंट कह रहा है वाद बिंदु संख्या दो, अपने कथन में विपक्षी अ ने कहा कि अ और ब के बीच किसी भी प्रकार के संबंध नहीं थे। यहाँ पे ये साफ साफ मना कर रहा है कि हमारे और ब के बीच में किसी भी प्रकार के कोई भी वैवाहिक जैसे संबंध नहीं स्थापित हुए थे और न ही ब की संतान अ की अधर्म अधर्मज संतान है, परंतु अपने कथन के संदर्भ में अ ने किसी भी साक्षी को नहीं पेश किया। अब भाई साहब के पास किसी भी प्रकार का कोई भी विटनेस था ही नहीं, तो वो विटनेस को पेश क्या करेंगे। और लड़की के पास विटनेस थे तो लड़की ने क्या किया था, विटनेस पेश किया था और विटनेस ने ये बातें बताई भी थी कि ये दोनों जैसे घूमते हैं, जैसे आते हैं, कहीं जाते हैं, तो जैसे लगता है कि हस्बैंड और वाइफ है। लेकिन जब लड़के के पक्ष में ये आया कि आप अपना विटनेस पेश करिए, तो इनके पास कोई भी इस प्रकार का कोई भी विटनेस नहीं था जो ये बता सके कि ये दोनों पति पत्नी नहीं थे। आगे देखिए साथियों कह रहा है क्या इसलिए केवल अ के कथन पर विश्वास नहीं किया जा सकता, नहीं किया जा सकता। यहाँ पे बात साफ साफ बता दिया कि जो अ कह रहा है कि ये मेरी पत्नी नहीं है, अ के कथन पे विश्वास नहीं किया जा सकता है। लिहाजा इस वाद बिंदु पर अ के विपरीत निस्तारित किया गया। और कैसे निस्तारित किया गया साथियों, क्या जजमेंट दिया गया, तो इसके विपरीत क्या किया गया, जजमेंट दिया गया। आगे देखिए वाद संख्या तीन आ रहा है, मीन्स कि जो वाद बिंदु संख्या तीन है, इस वाद बिंदु संख्या तीन को हम यहाँ पे ऑब्जर्व करेंगे और देखेंगे इसमें क्या कह रहा है। कह रहा है इस संदर्भ में यह भी निर्धारित किया जाता है कि अ दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 में विहित प्रावधानों के अनुसार अपने अधर्म संतान का भरण पोषण करने के लिए उत्तरदायी है। ये बात कौन कह रहा है, ये बात हम और आप नहीं कह रहे, ये हमारा सीआरपीसी का सेक्शन नंबर 125 कह रहा है कि पुत्र अगर पुत्र है, अगर धर्मज हो चाहे अधर्मज हो, अगर आप उसके पिता हैं तो आपको क्या करना है, आपको मेंटेन करना है। और ये बात हम और आप नहीं कर रहे हैं, ये बात हमारा सेक्शन 125 ऑफ सीआरपीसी कह रहा है। अब देखिए आदेश क्या किया जा रहा है। अब आदेश के बारे में आप देखिए साथियों, आदेश में कह रहा है कि धारा 125 दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत प्रार्थना पत्र को स्वीकार किया जाता है। यहाँ पे क्या किया जा रहा है, जो धारा 125 के अंतर्गत जो प्रार्थना पत्र दिया गया था मेंटेनेंस करने के लिए, मेंटेनेंस प्रोवाइड करने के लिए बच्चे के लिए और महिला के लिए दोनों का क्या किया जा रहा है। यहाँ पे जो रिक्वेस्ट, जो लेटर ऑफ एप्लीकेशन दिया गया था उसको कोर्ट ऑफ लॉ के द्वारा स्वीकार किया जाता है तथा अ को आदेशित किया जाता है और अ को एक यहाँ पे आदेश दिया जा रहा है, एक ऑर्डर दिया जा रहा है कि अ रुपये पाँच सौ रुपया प्रति माह की दर से आवेदनकर्ता को भरण पोषण के तौर पर भुगतान करेगा। ये बात किसके द्वारा किया जा रहा है? ये बात कोर्ट ऑफ लॉ के द्वारा किया जा रहा है कि आपको क्या करना है भाई साहब, आपको भुगतान करना है उस महिला को कितने रुपए, तो पाँच सौ रुपया प्रति महीना करना है। अब जैसे ही ये सारी चीज़ हो जाएगी तो यहाँ पे डेट डाल दिया जाएगा किस तारीख को हुआ है, और साथ ही साथ न्यायिक हस्ताक्षर होंगे न्यायिक मजिस्ट्रेट के, जो भी यहाँ पे न्यायिक मजिस्ट्रेट साहब रहेंगे। ये सारी चीज़ें आपको सारे कॉलम एज यूजुअल आपको बनाने हैं जब आप एग्जामिनेशन में बैठेंगे। और साथ साथ ये नीचे ये भी लिखना होगा कि निर्णय आज दिनांक, जैसे कि यहाँ पे एक टेंटेटिव डेट मैंने लिखा है, उसी तरह से आपको एक डेट लिखना है को खुले न्यायालय में पढ़कर सुनाया गया तथा हस्ताक्षरित भी किया गया। दिनांक जो भी रहा होगा, हस्ताक्षरित न्यायिक मजिस्ट्रेट इलाहाबाद के द्वारा ये निर्णय सुनाया गया था और इस निर्णय के बारे में यहाँ पे बात की जाएगी। तो साथियों, आपने ऑब्जर्व किया कि किस प्रकार से criminal judgement को आपने इतने आसानी से आपने यहाँ पे समझा और लिखने का प्रयास किया। साथियों, जब आप criminal judgement लिखेंगे तो एज यूजुअल इसी तरह से लिखेंगे जैसे मैंने यहाँ पे आपको शो किया। एक बार मैं फिर आपको शो करना चाहता हूँ जिससे कि आपको देखने, देख करके समझ में आ जाएगा। ये तो साथियों आपके पास क्वेश्चन था जो क्वेश्चन के फॉर्म में ऐसे ही आ रहा था। जब आप आंसर लिखेंगे तो सबसे पहले आपको श्रीमान जो भी होगा न्यायिक मजिस्ट्रेट इलाहाबाद, अगर क्रिमिनल होगा तो इस तरह से लिखना पड़ेगा। जहां का क्वेश्चन में दिया जाएगा वहां का आपको लिखना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे इलाहाबाद के बारे में मैंने लिखा है इलाहाबाद, पीठासीन अधिकारी का नाम ऐसे यहाँ पे लिखना पड़ता है। फिर दोनों के बीच में वर्सेस लिखना पड़ता है, आवेदनकर्ता और निवासी का नाम लिखना पड़ता है। फिर दोनों पक्ष के अधिवक्ताओं का नाम लिखना पड़ता है। और साथ ही साथ जब आगे बढ़ते जाएंगे तो आपको वाद बिंदु संख्या डालना पड़ता है कि वाद बिंदु संख्या ये वन है, ये वाद बिंदु संख्या दो है, ये वाद बिंदु संख्या तीन है, ये चार है। जितने भी वाद बिंदु संख्या होंगे उन सभी वाद बिंदु संख्याओं को आपको क्या करना है, डालना है। अगर उनके द्वारा कोई भी कहीं भी विटनेस पेश किया गया है तो आपको उसके बारे में भी लिखना है कि इनके द्वारा ये विटनेस पेश किया गया और इस विटनेस के द्वारा ये बातें कही गई हैं। क्या विपक्ष पार्टी के द्वारा भी कोई विटनेस पेश किया गया है? तो जी नहीं पेश किया गया, नहीं पेश किया गया है तो उस बात को भी लिखना है कि किस आधार पर, किस कारण की वजह से उन्होंने अपना विटनेस नहीं पेश किया है। और लास्ट में हम क्या करेंगे, एक आदेश बनाएंगे। अगर जिसके फेवर में हम @judgement, हम पूरे निर्णय को देखेंगे कि हाँ क्या मामला में क्या चल रहा है, सारे फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस को एनालिसिस करेंगे। साथ साथ हम एविडेंस के साथ उसको रिकॉर्ड पर देखेंगे कि क्या वाकई में ये जो एविडेंस आया है जो विटनेस हमारे पास आए हैं ये वाकई में किसके फेवर में है, जिसके फेवर में रहेंगे उसके, उसके पक्ष में हम क्या देंगे, उसके पक्ष में हम आदेश को पारित करेंगे। और जैसे ही आदेश पारित करेंगे तो यहाँ पे आप जुडिशियल मजिस्ट्रेट होने वाले हैं, आपका यहाँ पे हस्ताक्षर रहेगा और ये भी बताया जाएगा कि ये जो निर्णय दिया जा रहा है ये खुले न्यायालय में या कहाँ पे या कैमरल प्रोसीडिंग में दिया जा रहा है, इन सभी चीज़ों को बता करके आपका हस्ताक्षर होगा, सील आपका लगेगा, मुहर आपका लगेगा, फिर और उसके बाद से ये जजमेंट क्या दे दिया जाएगा, दे दिया जाएगा। तो साथियों इसमें इतना ही था, इसको मैंने यहीं तक ले करके आया था। अब साथियों एक रिक्वेस्ट आपसे और है कि हमारा कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर हमें कमेंट करके बताएं कि ये सेशन आपको कैसा लग रहा है। अगर सेशन आपको बेहतर लगा होगा, अगर आपका पॉजिटिवली और मोटिवेटेड कमेंट आता है तो साथियों मैं अभी आपके लिए एक @civil judgement भी ज़रूर बना करके आपको इस पर दूंगा। और भी जो भी जजमेंट पे जो भी क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं, जहाँ जहाँ से प्रीवियस ईयर पेपर में आए थे, उन सभी चीज़ों को मैं यहाँ पे बताने का, मैं आपको लिख करके लाने का प्रयास करूँगा। साथियों बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को वॉच करने के लिए। Thank you.